सो हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों को इस तरह का एक बहुत ही ब्यूटीफुल latkan बताने का आसान तरीका बताने वाली हूँ। ये latkan दिखने में जितना ही hard है उतना ही बनाने में easy तरीका है इसका। इसके लिए मैंने ले लिया है तीन पीस चार इंच में, इसको मैंने कट कर लिया है स्क्वायर शेप में। अब हम इसको एक, इसका एक ट्रायंगल बनाएंगे, सिंगल एक बार फोल्ड करेंगे इसको हम। ये देखिए मैंने इधर इस तरह से इसको रखा है। एक ट्रायंगल पर दूसरे ट्रायंगल को हम इस तरह से रख के इस पे हाथ सिलाई की मदद से इस पे हम इसको अटैच करेंगे। बहुत ही easy ट्रिक है इसको बनाने का गाइस। ये latkan दिखने में तो ये टफ लगता है लेकिन बनाने में उतना ही आसान है ये। आप लोगों को भी पसंद आएगा मेरा ये तरीका बनाने का। ये देखिए हमारा ए, एक दूसरे पर ट्रायंगल अटैच हो चुका है। अब हम तीसरा वाला भी इसको सेम इसी तरह से अटैच करेंगे। ये देखिए हम इसको इस तरह से इस पर अटैच करेंगे। इस पर भी हम हाथ सिलाई की मदद से ही अटैच करेंगे इसको भी। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे मेरे सारे नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। और आप लोगों के सब सब्सक्राइब करने से मुझे भी नोटिफिक मोटिवेशन मिलता है गाइस। ये देखिए हमारा तीसरा ट्रायंगल भी इस पर अटैच हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि जो हमारा ये दूसरा वाला साइड है इसका पॉइंट हम इस पॉइंट पर रखेंगे इस तरह से। इसको घुमा के हम इस तरह से इस पर अटैच कर देंगे। पॉइंट को हम पलटी कर लेंगे। इसको भी हम हाथ सिलाई की मदद से ही अटैच करेंगे। तो ये देखिए गाइज़ हमारा तीनों ट्रायंगल एक दूसरे में अटैच हो चुका है। अब हम इसके सेंटर में डोरी को डालेंगे। एंड मेक श्योर कि हमारा डोरी निकले ना बाहर। हम एक्स्ट्रा थोड़ा रखेंगे डोरी को बाहर निकाल के। इस तरह से हम थ्रेड को खींच देंगे। तो ये, ये देखिए हमारा ये पूरा मटेरियल एक दूसरे में अटैच होकर थ्रेड खींचने के बाद में इस तरह से दिख रहा है। इसको हम हाथ सिलाई की सुई की मदद से डोरी को और अच्छे से अटैच करके लॉक कर लेंगे।
बहुत अच्छे से इसको हमें लॉक करना पड़ेगा। एक बार और अच्छे से इसको हम लॉक करके डोरी को थ्रेड कट कर देंगे। अब हम latkan को पलटी कर लेंगे। पॉइंट से ही हम पलटी करेंगे इसको। मेरे क्लाइंट को तो ये बहुत पसंद आया था ये वाला latkan जब मैंने उनको बना कर दिया था, और उनको इतना ज़्यादा पसंद आया कि उन्होंने मुझे सेम ऐसा ही एक और ऑर्डर देकर गई हैं। और हाँ, इसका मैंने कोई एक्स्ट्रा चार्ज भी नहीं लिया था अपने क्लाइंट से। वो बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी गाइज़। तो आप लोग भी ये latkan अपने क्लाइंट को बनाकर दे सकते हो। ये देखिए इसका लुक कितना अच्छा आया है। दिखने में जितना hard है banane में उतना ही सिंपल है ये। और इसी तरह से मैंने दूसरा वाला भी सेम रेडी कर लिया है। मुझे पर्सनली ये बहुत अच्छा लगा है, मेरे क्लाइंट को भी बहुत पसंद आया था। अगर आप लोगों को मेरा ये latkan banane का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। आप लोगों के सपोर्ट से हमें मोटिवेशन मिलता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।